और Haryana में नई सरकार ने शपथ ले ली है। नायब सैनी ने Haryana के सीएम पद की शपथ ली। राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय ने सैनी को शपथ दिलाई। सीएम के साथ पांच मंत्रियों ने भी शपथ ली है। कंवरलाल गुर्जर, मूलचंद शर्मा, रणजीत सिंह, जे पी दलाल और बनवारी लाल मंत्री बने हैं। तो Haryana में नई सरकार बन गई है, नए मुख्यमंत्री ने शपथ ले ली है। नायब सैनी अब Haryana के नए सीएम होंगे। उन्होंने मुख्यमंत्री पद की शपथ ली, पद और गोपनीयता की उन्होंने शपथ ली। राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय ने उनको शपथ दिलाई और उनके साथ साथ पांच मंत्रियों ने भी शपथ ली है।
मैं नायब सिंह ईश्वर की शपथ लेता हूं कि जो विषय Haryana राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में
Haryana में विधानसभा चुनाव की छह महीने पहले और लोकसभा चुनाव की तारीखों के ऐलान से ऐन पहले बीजेपी जेजेपी गठबंधन टूट गया, जिसके बाद सुबह सुबह मनोहर लाल ने इस्तीफा दे दिया। दोपहर होते होते नए मुख्यमंत्री के तौर पर नायब सैनी का ऐलान कर दिया गया और शाम को नए सीएम ने शपथ भी ले ली।
ईश्वर की शपथ लेता हूं कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूंगा।
Haryana की सरकार में हुए इस अप्रत्याशित बदलाव को दो हज़ार चौबीस का चुनावी दांव भी कहा जा रहा है। राजनीतिक जानकार मानते हैं कि चुनाव से ठीक पहले बीजेपी ने सीएम की कुर्सी पर ओबीसी चेहरा बिठाकर आने वाले लोकसभा और विधानसभा चुनाव में बड़ा दांव खेल दिया है। दरअसल Haryana में ओबीसी समुदाय से चवालीस फीसदी आबादी है। सैनी के सीएम बनने से सूबे में गैर जाट समीकरण भी बरकरार रहेगा। इसके अलावा नायब सैनी के मनोहर लाल का भरोसेमंद होने से अंदरूनी टकराव भी टल गया। साथ ही नायब सैनी के विवादों से दूर रहने की वजह से चुनाव में फायदा होने की भी उम्मीद है। मगर मनोहर लाल की जगह नायब सैनी को सीएम बनाए जाने पर विरोधी सवाल उठा रहे हैं। सवाल है कि मनोहर लाल की जगह नायब सैनी को सीएम बनाने के पीछे क्या Haryana में नौ साल का एंटी इनकम्बेंसी फैक्टर है? क्या ये आप और कांग्रेस के गठबंधन से मची खलबली है? क्या नेतृत्व बदलकर ही Haryana की सभी दस लोकसभा सीटें जीतना संभव है? क्या Haryana में युवा नेतृत्व को बागडोर देना चुनावी रणनीति है? क्या मनोहर लाल के सीएम रहते हुए युवा वोट छिटक रहा था? और सबसे बड़ा सवाल ये कि क्या नायब सैनी को सीएम बनाकर बीजेपी ने Haryana के चवालीस फीसदी ओबीसी वोट साधने की कोशिश की है? मगर एक सवाल यह भी है कि ऐसा क्या हुआ कि महज एक रात में Haryana के सियासी हालात बदल गए। दरअसल जेजेपी और बीजेपी गठबंधन टूटने की वजह लोकसभा चुनाव में सीटों के बंटवारे को लेकर हुई मतभेद को बताया जा रहा है, जिसकी पटकथा कल रात हुई पैंतालीस मिनट की एक मीटिंग में लिखी गई, जब सोमवार की रात को दुष्यंत चौटाला ने बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा से दिल्ली में मुलाकात की। बताया जा रहा है कि मीटिंग में चौटाला ने जेजेपी की सीटें बढ़ाने की मांग की, मगर बीजेपी ने अपनी एक भी सीट छोड़ने से इनकार कर दिया, जिसका नतीजा आज सुबह गठबंधन टूटने के तौर पर सामने आ गया। बीजेपी से गठबंधन टूटने के बाद जेजेपी की आपात बैठक हुई, जिसमें आगे की रणनीति पर चर्चा हुई और निर्णय लिया गया कि कल हिसार में नव संकल्प रैली आयोजित की जाएगी और पार्टी के अगले कदम का ऐलान किया जाएगा।
ये तय किया गया कि कल डॉक्टर साहब का जन्मदिन है, जिसको हम नव संकल्प रैली के रूप में हिसार में मनाने जा रहे हैं।
और नीचे कैमरा लगा है, कैमरा लगा है।
Zee News.